Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, आपके लिए बहुत ही प्यारी सिंपल सी ड्रेस लेकर आई हूँ और इस ड्रेस को मैंने चार नंबर laddu gopal जी के लिए बनाया है। मैं आपको बताऊँगी कि आप हर साइज में इसको कैसे बनाएँगे। बहुत ही प्यारी और बहुत ही सिंपल है ये ड्रेस और आप बहुत ही आसानी से इसको बना सकेंगे। सिर्फ इसमें हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है, एक तो आप जिस नंबर की भी चोली बनाएंगे, जिस नंबर की भी ड्रेस बनाएंगे, उसमें लास्ट में जो आप यहाँ पर जो मैं आपको बताऊंगी आगे वीडियो में ये बॉक्स बनाने, ये आप ऐसे रखेंगे जैसे आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह इस तरह से रखेंगे तो ये डिज़ाइन बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। अगर आपके यहाँ पर डबल क्रोशिया ज़्यादा होते हैं एक, एक आध, तो आप उसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन बॉक्स आपको आठ, छः, आठ, दस, बारह, सोलह, चौदह इस तरह से रखने हैं। उसके बाद ही ये पैटर्न सही बनेगा। और अगर आप इसको छोटे नंबर में बनाएंगे दो नंबर के लिए, तो यहाँ पर देखिए मैंने ये जो लास्ट रो बनाई है यहाँ पर चार पफ स्टिच बनाई है। आप दो नंबर के लिए सिर्फ तीन पफ स्टिच तक बनाएं और उसके बाद इसको घटाना शुरू कर दें। और तीन और चार नंबर के लिए ये सेम पैटर्न बनेगा जो मैंने आपको बताया है। यहाँ पर चार पफ बनाकर उसके बाद घटाना शुरू करेंगे। और अगर आप बड़े साइज में बना रही हैं इस ड्रेस को, तो आप यहाँ पर चार की जगह आगे छः, आठ, दस, बारह इस तरह से करके तब उसके बाद घटाना शुरू करेंगे। इस तरह से आप इसको छोटे बड़े साइज में बना सकेंगे। बस आप बॉक्स का ध्यान जरूर रखें। तो फ्रेंड्स, अब हम इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। इस ड्रेस को बनाने के लिए सबसे पहले देखिए ये मैंने चोली बनाकर कंप्लीट की है। अब हम यहाँ पर पहले तीन चेन लेंगे क्योंकि यहाँ से हम घेरा स्टार्ट करेंगे, और तीन चेन एक डबल क्रोशे की हाइट, इसके बाद दो चेन और लेंगे। यहाँ पर टोटल हमने पांच चेन ली और एक चेन स्किप करेंगे और सेकंड चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर दो चेन लेंगे और एक चेन स्किप करेंगे और दूसरी चेन के अंदर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर दो चेन लेंगे और फिर यहाँ पर एक चेन स्किप करेंगे और दूसरी चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से देख लीजिए ये बॉक्स बनेंगे यहाँ पर। ऐसे बनाते हुए राउंड को कंप्लीट करेंगे। राउंड के लास्ट में अब हम यहाँ पर दो चेन बनाएंगे और शुरू में देखिए हमने पांच चेन बनाई थी, ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया की हाइट थी, तो यहाँ से थर्ड चेन में जाकर इसको ऐसे स्लिप स्टिच कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पर हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन लेंगे और ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर एक ऐसे डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। इसके बाद हम यहाँ पर दो चेन लेंगे और दो चेन लेने के बाद इसके यहाँ पर ये जो बॉक्स है नेक्स्ट वाला, इसके अंदर हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पाँच डबल क्रोशिया बनाकर इस लूप को निकाल देंगे। और जो ये पहले वाला डबल क्रोशिया था, देखिए ये वाला, इसकी ऊपर वाली चेन यहाँ से ऐसे पिक करेंगे और लूप को पिक करेंगे और यहाँ पर इसको ऐसे निकाल देंगे। तो ये पफ बन गया। अब यहाँ पर दो चेन लेंगे। दो चेन लेने के बाद इससे नेक्स्ट देखिए ये वाला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएँगे इस तरह से। और अब हम यहाँ पर दो चेन लेंगे। दो चेन लेने के बाद ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर दो चेन लेंगे। दो चेन लेने के बाद अब इस होल के अंदर फिर से पाँच डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इस लूप को निकाल देंगे और जो पहले वाला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर वाली चेन को ऐसे पिक करेंगे और इस लूप को पिक करके यहाँ से ऐसे निकाल देंगे और फिर दो चेन लेंगे। अब इस पफ के बराबर में ये जो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर ऐसे डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर से दो चेन लेंगे और दो चेन लेने के बाद ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर दो चेन लेंगे और फिर इसके अंदर पाँच डबल क्रोशिया बनाकर पफ बनाएँगे। जैसे यहाँ पर बनाया ऐसे ही इस राउंड को हम कंप्लीट करेंगे। राउंड के लास्ट में आकर देखिए हमने यहाँ पर ये पफ बनाया और इसके बाद दो चेन ली। अब हमने शुरू में जो ये पाँच चेन बनाई थी यहाँ से थर्ड चेन में जाएँगे और ऐसे स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर लेंगे। अब यहाँ पर फिर से हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन लेंगे और देखिए ये जो नेक्स्ट डबल क्रोशिया है इस डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर यहाँ पर हम दो चेन लेंगे और दो चेन लेने के बाद देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पर ये एक पफ बनाया था, इस बार हमारे यहाँ पर दो पफ बनेंगे, एक यहाँ पर बनेगा और एक यहाँ पर बनेगा। तो दो चेन बनाने के बाद इस वाले होल के अंदर जाएँगे और यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएँगे। ये मैंने देखिए दो डबल क्रोशिया बनाए, तीन, चार और एक पाँच। पाँच डबल क्रोशिया बनाने के बाद इसका यहाँ पर देखिए पफ बनाएँगे इस तरह से, जैसे पहले बताया था मैंने, इस तरह से। और फिर दो चेन लेंगे और अब ये नेक्स्ट वाला होल है, यहाँ पर फिर से पाँच बार डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच बार डबल क्रोशिया इसको पफ बनाएँगे, यहाँ चेन के अंदर डालेंगे, लूप को पिक करेंगे और फिर दो चेन लेकर अब देखिए ये वाला जो डबल क्रोशिया है बराबर वाला, इसके ऊपर पहले एक डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर यहाँ पर दो चेन लेंगे और फिर ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर दो चेन लेंगे। अब देखिए इस होल के अंदर पफ बनाएँगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर इस होल के अंदर पफ बनाएँगे, फिर दो चेन लेंगे और इस डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर इस डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर यहाँ पर दो पफ बनाएँगे। इस तरह से ही करते हुए हम इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। अब हम लास्ट में आ गए। पफ बनाने के बाद मैंने यहाँ पर दो चेन ली। अब देखिए यहाँ पर जो शुरू में ये पांच चेन बनाई थी, थर्ड चेन में जाएंगे और यहाँ पर ऐसे इसको स्लिप स्टिच कर देंगे। इसके बाद फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन लेंगे और ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर दो चेन लेंगे और इस होल के अंदर पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल क्रोशिया बनाकर पहले वाले डबल क्रोशिया की चेन को पिक करेंगे और इस लूप को पिक करेंगे और यहाँ से ऐसे निकाल देंगे। फिर दो चेन लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये दो पफ के बीच में भी एक होल है, यहाँ पर, यहाँ पर फिर से पांच बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इसका पफ बनाएंगे। पहली चेन में क्रोशिया को डालकर लूप को पिक करेंगे और फिर दो चेन लेकर देखिए अब नेक्स्ट वाला ये होल है, अब यहाँ पर भी पफ बनाएंगे। पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे पहले, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच डबल क्रोशिया बनाकर इसको पफ बनाएंगे ऐसे और फिर दो चेन लेंगे। अब इसके बराबर में ये डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर दो चेन लेंगे और फिर ये नेक्स्ट डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर दो चेन लेंगे। अब देखिए यहाँ पर भी हमारे तीन पफ बनेंगे, पहले एक बना था फिर दो, एक पफ इस होल में बनाएंगे, एक पफ इस होल में बनाएंगे और एक पफ इस होल में बनाएंगे। फिर सबके बीच में दो दो चेन लेंगे और फिर दो चेन लेकर इस डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर इस डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर ती-, इसके ऊपर तीन पफ बनाएंगे। तो इस तरह से करते हुए देखिए फ्रेंड्स हम इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। राउंड के लास्ट में आ गए। अब यहाँ पर देखिए थर्ड चेन में जाकर फिर ऐसे ही स्लिप स्टिच करेंगे और ये हमने ज्वाइन किया ऐसे। अब फिर यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन लेंगे और ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे और फिर दो चेन लेंगे और ये वाला जो होल है इसके अंदर पांच बार डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच डबल क्रोशिया बनाने के बाद फ़र्स्ट चेन में से ऐसे डालेंगे, लूप को पिक करेंगे और यहाँ पर पफ बनाएँगे। फिर दो चेन लेंगे और ये नेक्स्ट वाला देखिए इस पफ के बराबर में ये होल है। अब यहाँ पर पफ बनाएँगे। एक डबल क्रोशिया, दो, तीन, चार और ये पाँच। और फिर इसको पफ बनाएँगे, चेन में डालकर लूप को पिक करेंगे और दो चेन लेंगे। अब इस पफ से नेक्स्ट में देखिए ये वाला होल है। अब यहाँ पर हम पाँच डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इसको पफ बनाएँगे, यहाँ से लूप को पिक करेंगे और दो चेन बनाएँगे। इसके बाद अब देखिए एक होल और बचा है इस पफ के बराबर में, यहाँ पर यहाँ पर भी हम ऐसे ही पफ बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच डबल क्रोशिया लेंगे और फ़र्स्ट चेन चेन से इस लूप को पिक करेंगे और फिर दो चेन लेंगे और ये नेक्स्ट डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर ऐसे ही डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारे यहाँ पर चार पफ बने। पहले एक बना था पहली रो में, फिर दो बने, फिर तीन बने, अब चार बने। अब यहाँ पर भी देखिए हम ऐसे करेंगे, दो चेन लेंगे, इस डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर दो चेन लेंगे, एक पफ यहाँ बनाएँगे, दूसरा पफ यहाँ बनाएँगे, तीसरा पफ इस होल में बनाएँगे और चौथा पफ इस होल में बनाएँगे। सबके बीच में दो दो चेन लेंगे और इस पफ को बनाकर दो चेन लेकर इस डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएँगे। फिर आगे भी ऐसे ही करेंगे तो इस तरह से ये राउंड कंप्लीट होगा। ऐसे हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। वर्क के लास्ट में आकर इसको हम यहाँ थर्ड चेन के अंदर जाकर स्लिप स्टिच से ऐसे ज्वाइन करेंगे। अब इसके बाद देखिए हम इस होल के अंदर जाएँगे तो यहाँ पर हम एक बार ऐसे स्लिप स्टिच करेंगे और इसके बाद हम एक, दो, तीन तीन चेन, ये हमारी एक डबल क्रोशिया की हाइट होगी और हम चार चेन एक्स्ट्रा लेंगे। एक, दो, तीन, चार। चार चेन लेने के बाद अब हम क्रोशिया पर दो बार धागा लेंगे, हम यहाँ पर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरह से धागा निकालेंगे और दो लूप एक बार निकाल देंगे, दो लूप एक बार और दो लूप एक बार। तो यहाँ पर ये ट्रिपल क्रोशिया बना। अब एक, दो, तीन, चार चार चेन लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे ये चार पफ थे। अब इस राउंड में हम तीन पफ बनाएँगे, इनको घटाते जाएँगे यहाँ से। तो हम यहाँ पर देखिए इस वाले होल को स्किप कर देंगे जो डबल क्रोशिया के बराबर में था, और इससे नेक्स्ट होल में यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएँगे पाँच बार। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच डबल क्रोशिया बनाने के बाद फ़र्स्ट वाले की चेन को ऐसे पिक करेंगे और लूप को पिक करके यहाँ से निकाल देंगे। अब पफ के बीच में हम दो चेन लेंगे और ये बीच वाला होल है, यहाँ पर पफ बनाएँगे। पाँच बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। दो, तीन, चार और ये पाँच। अब इसको पफ बनाएँगे पहली चेन से, ऐसे लूप को पिक करेंगे और फिर दो चेन लेंगे और अब ये नेक्स्ट वाला होल है, यहाँ पर पाँच बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इसको पफ बना देंगे यहाँ से ऐसे लूप को पिक करके और फिर अब हम यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पर अब चार चेन लेंगे। एक, दो, तीन, चार। इन पफ के बीच में अब हमें दो दो चेन लेनी है और इधर भी हमने चार चेन ली थी, यहाँ पर भी हम चार चेन लेंगे क्योंकि हमें ये वाला पफ स्किप करना है, ये वाला होल। और अब इससे नेक्स्ट जो ये बीच में होल है, यहाँ पर जाएँगे हम, यहाँ पर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। तो इसके लिए हम पहले दो बार धागा लेंगे और इस होल के अंदर यहाँ पर ऐसे जाकर ट्रिपल क्रोशिया बना देंगे, दो दो लूप निकाल के। इसके बाद हम बीच में यहाँ पर भी चार चेन लेंगे, दो चेन मैंने बना ली, तीन, चार, और फिर इसी होल के अंदर एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। यहाँ पर देखिए ऐसे ये ट्रिपल क्रोशिया, तो यहाँ पर देखिए ये वी शेप बन गई। अब यहाँ पर चार चेन लेंगे, दो, तीन, चार, और सीधे हम इस होल को स्किप करके यहाँ पर जाएँगे और यहाँ पर पफ बनाएँगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर भी हमें पफ बनाना है, फिर दो चेन, फिर यहाँ पर पफ, फिर दो चेन, फिर यहाँ पर पफ, तीन चेन, तीन पफ बनाएँगे और फिर चार चेन लेंगे और सीधे इस होल के अंदर जाकर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। उसके बीच में चार चेन लेंगे, फिर एक और ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे, जैसे यहाँ पर बनाया। देखिए इस तरह से करते हुए इस राउंड को हम कंप्लीट करेंगे। राउंड के लास्ट में आकर हमने चार चेन ली और देखिए शुरू में जो हमने चेन बनाई थी, यहाँ से थर्ड चेन में जाएँगे और ऐसे स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर लेंगे। अब हम इस लूप के अंदर जाएँगे ऐसे स्लिप स्टिच से और यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, चार चेन लेंगे और इस लूप के अंदर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। दो बार धागा लेंगे और यहाँ पर देखिए ऐसे ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे, दो लूप एक बार, दो लूप एक बार, दो लूप एक बार, फिर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे, फिर ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरह से इस लूप के अंदर हमें नौ बार ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। दो बार धागा लेंगे क्रोशिया के ऊपर इस तरह से और फिर इन लूप को दो एक बार, दो एक बार, दो एक बार ऐसे निकालेंगे।
अब देखिए यहाँ पर एक हमने ये चेन बनाई थी चार की, तो ये भी काउंट होगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, एक ट्रिपल क्रोशिया और बनाएंगे। ये हो गई नौ ट्रिपल क्रोशिया। इसके बाद हम चार चेन लेंगे, एक, दो, तीन, चार। और देखिए इस वाले ये जो पफ के बीच में अब दो होल हैं, पहले यहाँ पर तीन पफ बने थे, अब दो बनेंगे। तो इस होल के अंदर पांच बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब यहाँ से चेन के अंदर लूप को ऐसे पिक करेंगे इस चेन को, और फिर लूप को पिक करके पफ बनाएंगे। दो चेन लेंगे बीच में और फिर यहाँ पर भी पफ बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया, दो, तीन, चार, पाँच, और फिर यहाँ से चेन को पिक करेंगे और इस लूप को पिक करके पफ बनाएंगे। अब यहाँ पर एक, दो, तीन, चार चेन लेंगे और चार चेन लेने के बाद एक वी शेप है, इसके अंदर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे दो बार धागा लेकर। अब यहाँ पर भी हमें नौ ट्रिपल क्रोशिया बनाने हैं जैसे हमने यहाँ पर बनाए थे। और नौ ट्रिपल क्रोशिया बनाने के बाद चार चेन लेंगे और फिर यहाँ पर दो पफ बनाएंगे जैसे देखिए हमने यहाँ पर किया। इस तरह से करते हुए हम इस राउंड को भी कंप्लीट करेंगे। लास्ट में आकर हमने यहाँ पर देखिए चार चेन बना ली। अब इसको यहाँ ये ऊपर वाली चेन में जाकर ऐसे स्लिप स्टिच कर देंगे। और इसके बाद अब हम यहाँ से देखिए ये हमारा लास्ट राउंड है, हम यहाँ पर तीन चेन लेंगे, एक डबल क्रोशिया की हाइट की, और फिर इसके बाद एक, दो, तीन, तीन चेन और लेंगे। और यहाँ से देखिए जो ये थर्ड चेन थी जहाँ पर मैंने थंब रखा हुआ है, यहाँ पर ऐसे क्रोशिया हुक निकाल कर यहाँ पर ऐसे सिंगल क्रोशिया कर लेंगे। और फिर नेक्स्ट वाली चेन है, इसके ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे, और फिर एक, दो, तीन चेन लेंगे और इस डबल क्रोशिया के बराबर में ये होल है, यहाँ पर ऐसे क्रोशिया हुक निकाल कर ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट वाला चेन जो है इसके ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक, दो, तीन चेन लेंगे और इस डबल क्रोशिया के बराबर में ये होल में जाकर ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट वाली चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पर तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन, और इस होल के अंदर जाकर सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर नेक्स्ट चेन पर भी डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक, दो, तीन चेन लेंगे और इस होल के अंदर जाकर यहाँ पर सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर एक चेन के ऊपर नेक्स्ट चेन पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। हर चेन के ऊपर हमें ऐसे ही करना है, एक डबल क्रोशिया बनाना है, उसके बाद फिर तीन चेन लेनी है, एक, दो, तीन, और इसके बराबर में यहाँ डबल क्रोशिया के बराबर में ऐसे डालकर सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो यहाँ पर हमने ये नौ ट्रिपल क्रोशिया बनाए थे, नौ के ऊपर नौ ऐसे ही हम डबल क्रोशिया बनाकर इसके ऊपर पर्ल बनाएंगे। तो देखिए लास्ट वाला है, इसके ऊपर भी ऐसे ही कर लेते हैं, तीन चेन बनाकर इसको यहाँ पर सिंगल क्रोशिया करेंगे।
अब यहाँ पर हम एक, दो, तीन, चार चार चेन लेंगे। अब देखिए ये लास्ट राउंड है तो एक पफ बनेगा यहाँ पर इस होल के अंदर। तो यहाँ पर पाँच डबल क्रोशिया बनाते हैं पहले। दो, तीन, चार, पाँच। पाँच डबल क्रोशिया बनाकर इसको पफ बनाएँगे। पहली चेन से ऐसे क्रोशिया डालेंगे, लूप को पिक करेंगे और फिर यहाँ पर देखिए चार चेन लेंगे और चार चेन लेने के बाद ये जो नेक्स्ट हमारे ट्रिपल क्रोशिया है, पहले वाले की चेन के ऊपर जाकर डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन चेन लेंगे और इस होल के अंदर डालकर ऐसे सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट पर भी इस तरह से ही। तो इस तरह से ही राउंड कंप्लीट होगा। देखिए फ्रेंड्स, सबके ऊपर ऐसे ही ये बनाएँगे डबल क्रोशिया और पर्ल, और फिर पफ में आकर यहाँ पर एक पफ बनाएँगे और बीच में यहाँ पर हम चार चेन लेंगे। इस तरह से करते हुए हम इस राउंड को भी कंप्लीट करेंगे। लास्ट में आकर चार चेन बनाई और चार चेन बनाकर देखिए शुरू में जो हमने ये तीन चेन बनाई थी, थर्ड चेन में जाएँगे और यहाँ पर इसको स्लिप स्टिच करेंगे और एक चेन लेकर इस धागे को यहाँ पर कट कर देंगे और ये धागा पीछे ले जाकर इसको एडजस्ट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये ड्रेस बन करके बिल्कुल कंप्लीट है। बहुत ही प्यारी सिंपल सोबर ड्रेस बनी है। कैसी लगी आपको आज की ये ड्रेस? पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए राधे राधे।